Welcome to drafting to visualization. कैसे हैं आप सब? मेरा नाम हसन है। आज की जो वीडियो है उसमें हम सबसे पहले प्रिंट के बारे में सीखेंगे। हम अपनी ड्राइंग को प्रिंट किस तरह से करते हैं, अपनी ड्राइंग फाइल को PDF में किस तरह से कन्वर्ट करते हैं। नंबर टू पे हम जो line weight सेट करते हैं उसकी क्या वजह होती है, उसको हम क्यों सेट करते हैं, इसको जानेंगे। नंबर थर्ड पे line weight हम किस तरह से सेट करते हैं। मैंने अपनी पुरानी वीडियोस में कई दफ़ा जिक्र किया कि हम line weight कलर्स को इस्तेमाल करते हुए सेट करते हैं, किस तरह से सेट करते हैं आज की वीडियो में जानेंगे। नंबर फोर पे हम अपनी पूरी ड्राइंग को black and white करेंगे, एक ऑब्जेक्ट को हम line weight उसका बढ़ा देंगे और उसको कलरफुल रखेंगे ताकि वो पूरी ड्राइंग में Prominent हो। सारी ड्राइंग को black and white, एक ऑब्जेक्ट को कलरफुल किस तरह से करते हैं ये जानेंगे। और हम अपनी CTB किस तरह से सेट करते हैं, उसको सेव एज कैसे करवाते हैं, सब कुछ आज की वीडियो में जानेंगे। हर चीज़ का अलग अलग चैप्टर मैं बना दूंगा, जिस चैप्टर की आपको ज़रूरत हो उसको आप देख लें। चलिए तो फिर वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले प्रिंट करना मैं बता दूं कि dwg में किस तरह से फाइल को कन्वर्ट करते हैं। कंट्रोल पी शॉर्ट की है प्रिंट की। यहाँ से सबसे पहले प्रिंट एंड प्लॉटर में आपने अपना प्रिंटर सेलेक्ट कर लेना है। अगर आपके पास कोई प्रिंटर इंस्टॉल होगा तो वहाँ यहाँ पे उसका नाम लिखा हुआ आ रहा होगा। मेरे पास फ़िलहाल प्रिंटर कोई इंस्टॉल नहीं है, मैं ड्राइंग फाइल को PDF में कन्वर्ट करता हूँ, dwg to PDF, ठीक है। इस ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। उसके बाद दूसरी जो चीज़ है वो हमारा पेपर साइज़ होता है। हमने यहाँ से पेपर साइज़ रखना है। I S O expand A four default उसने मुझे दे दिया, मैं डिफ़ॉल्ट रहने देता हूँ। आप ए थ्री कुछ भी कर सकते हैं, I S O expand A four, ठीक है। नंबर थर्ड, यहाँ पे डिस्प्ले की ऑप्शन पहली दफ़ा शो हो रही होगी। आपने यहाँ पे डिस्प्ले की जगह आपने विंडो को सिलेक्ट कर लेना, ताकि मैं एक विंडो बनाऊँ अपने एरिया के गिर्द, जिस एरिया को मैंने प्रिंट करना है। विंडो मैंने सेलेक्ट किया, यहाँ से विंडो वाले बटन पे क्लिक करना है, तो आपने अपने जिस एरिया को प्रिंट करना है उसके गिर्द एक रेक्टेंगल बना लेना, ठीक है। Then यहाँ फिट टू पेपर पे चेक करना है, सेंटर टू प्लॉट पे चेक करना है। उसके बाद आपने यहाँ से देख लेनी है ड्राइंग की ओरिएंटेशन, बाकी किसी चीज़ को मैं नहीं छेड़ा। Black and white print करना है तो यहाँ से आपने मोनोक्रोम सेट करना है। अगर आप कलरफुल प्रिंट करना चाह रहे हैं, अभी मैं अप्लाई टू लेआउट करके प्रीव्यू कर करा के दिखा देता हूँ। देख रहे हैं black and white show हो रहा है, एग्जिट कर लेते हैं। और अगर आपने कलरफुल प्रिंट निकालना तो यहाँ पे मोनोक्रोम की जगह A cat dot C T B ये सिलेक्ट करना है, then yes करके अप्लाई टू लेआउट करके प्रीव्यू करके चेक कर लेते हैं। तो ये देख रहे हैं मेरी ड्राइंग अब कलरफुल शो हो रही है, ठीक है। ये दो तीन चीज़ें पहले हिसाब से D W G P D F, paper size, window, centre to plot, fit to paper, यहाँ से black and white या कलर उसके लिए जो सिलेक्ट करना है। नंबर फोर पे आपने ओरिएंटेशन देखनी है। अभी मेरी जो प्लान था वो था पोर्ट्रेट पोजीशन में, मतलब वर्टिकल पोजीशन में था, तो यहाँ से मेरी ड्राइंग की ओरिएंटेशन भी पोर्ट्रेट हो गई। अगर मैं इसको लैंडस्केप करता हूँ तो ये देख रहे हैं आपको पेपर पे भी जो प्रीव्यू दे रहा है वो मतलब कि ऊपर नीचे से पेपर वेस्ट होगा और सेंटर में मुझे वो प्रिंट करके देगा। जैसे ही आप देख रहे हैं कि मतलब कि यहाँ से लेफ्ट राइट पेपर वेस्ट कर रहा है लैंडस्केप ओरिएंटेशन में, क्योंकि मेरी जो प्लान की पोजीशन थी वो वर्टिकल थी, पोर्ट्रेट पोजीशन में था। पोर्ट्रेट पे आपने चेक करना है, अप्लाई टू लेआउट प्रीव्यू करके यहाँ से आप इसको प्लॉट भी कर सकते हैं। एग्जिट करके यहाँ ओके करेंगे तो PDF में मेरी फाइल सेव हो जाएगी। डेस्कटॉप पे पाथ दें इसको वन टू थ्री फोर, किसी भी नाम से आप इसको सेव कर सकते हैं। सेव करवाऊंगा तो ये मेरी डेस्कटॉप पे एज PDF सेव हो जाएगी। तो इस तरह से ये था PDF में हम किस तरह से फाइल को सेव करते हैं। अगले जो चैप्टर है नंबर टू पे, उसमें हम देखते हैं कि हम line weight क्यों सेट करते हैं। दो वजूहात होती हैं line weight सेट करने की। पहली वजह जो है वो एलिवेशन में जो चीज़ हमारी करीब होती है उसको हम डार्क शो करते हैं, जो चीज़ हमसे दूर जाती जाती है, जो जो चीज़ पीछे होती है उसको हम उस हिसाब से हल्का शो करते जाते हैं, लाइट शो करते रहते हैं। ठीक है, पहली वजह ये थी। दूसरी वजह, प्लान में जो चीज़ हमारी मेन जो फीचर्स होते हैं जैसे वाल्स होती हैं उसको हम डार्क करते हैं, डोर एंड विंडोज़ को फिर लाइट करते हैं, उसके बाद फिक्सचर्स के लेयर को मज़ीद हम उससे लाइट शो करते हैं। ये दो वजूहात होती हैं हम line weight सेट करते हैं। अब इसको सेट किस तरह से करते हैं वो देखते हैं। कंट्रोल पी किया, पहले मैं black and white में आपको बताता हूँ। यहाँ से मैं मोनोक्रोम सेट कर लेता हूँ। ठीक है, मोनोक्रोम के बिल्कुल साथ ये एक बटन है, इस बटन पे क्लिक करना है आपने तो आपके पास एक विंडो ओपन हो जाएगी प्लॉट स्टाइल टेबल एडिटर के नाम से। ठीक है, यहाँ पे फॉर्म व्यू में ही मैंने रहते हुए सारे कलर्स को पहले मैंने सेलेक्ट करना है। यहाँ पे पहले कलर को सिलेक्ट किया, शिफ्ट दबा कर रखें, इस तरह से इसको नीचे लेके आए, देन आखिरी कलर पे क्लिक करें तो सारे कलर आपके सिलेक्ट हो जाएंगे। ठीक है, अब यहाँ से line weight मैं सबका ज़ीरो ज़ीरो कर देता हूँ। अब जो कलर्स मैं अपने ड्राइंग में यूज़ कर रहा हूँ, जैसे रेड मैं वाल्स के लिए इस्तेमाल कर रहा हूँ, रेड पे क्लिक करूँगा, इसका line weight मैं बढ़ा दूंगा, पॉइंट थ्री फाइव कर दूंगा। उसके बाद येलो को मैंने अभी इस्तेमाल नहीं किया, ग्रीन को इस्तेमाल कर रहा हूँ, इसका line weight मैं रखता हूँ पॉइंट वन थ्री। उसके बाद सियान का पॉइंट ज़ीरो फाइव, ठीक है, ये ज़्यादा मध्यम रखता हूँ मैं इसको। और ये जो ब्लू कलर है इसको पॉइंट वन एट, उसके बाद मजेंटा पॉइंट टू फाइव। ये पाँच छः कलर्स मैं इस्तेमाल करता हूँ अपनी ड्राइंग में। इसके अलावा जो कलर्स आपको ज़्यादा डार्क शो करवाना है उसका नंबर याद कर लें, जैसे दस नंबर आपने यूज़ किया अपने ड्राइंग में तो दस नंबर को ज़्यादा डार्क करना है या लाइट करना, उस हिसाब से इसका line weight सेट कर सकते हैं। सारे मैंने line weight इसको सेट कर लिए, सेव एंड क्लोज। देन एक विंडो बना लेता हूँ मैं प्लान के गिर्द। मेरी सारी सेटिंग उसी तरह से है। अप्लाई टू लेआउट प्रीव्यू करके देखते हैं, black and white शो हो रहा है, ये देख रहे हैं। जो जो मेरी वॉल्स थी रेड कलर की थी, सबसे डार्क हो गई। उसके बाद दरवाज़ा जो था मेरा ग्रीन कलर का था, वॉल से कम डार्क है। ठीक है, उसके बाद जो ये विंडो शो हो रही है ये आपको सियान कलर की शो हो रही है, ये मज़ीद डोर से भी लाइट हो गई। उसके बाद फर्नीचर और फिक्सचर जो और सारी जो कलर थे वो मेरे ज़ीरो के लेयर में चले गए, ये देख रहे हैं बिल्कुल लाइट हो गया। इस तरह से हम इनको इस्तेमाल करते हैं। अब इसी तरह से कलरफुल में भी आप इसका line weight सेट कर सकते हैं। यहाँ मोनोक्रोम की जगह आप एक ऐड सेट करें तो एक ऐड में जाके यहाँ से आप उसी तरह पहले सबको पकड़ के ज़ीरो ज़ीरो कर दें, पहली को सिलेक्ट किया, देन शिफ्ट दबा कर रखा और आखिरी वाले कलर को सिलेक्ट किया, सारे सिलेक्ट हो जाएंगे। यहाँ से इनका line weight ज़ीरो ज़ीरो कर दें, जिस चीज़ को आपको बढ़ाना है उस कलर को बढ़ा दें, जिसको line weight कम करना है उसको कम कर दें। इस तरह से आप line weight को सेट कर सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, हम अपनी ड्राइंग में सिर्फ एक ऑब्जेक्ट को Prominent करना चाह रहे हैं, उसे कलरफुल रखना चाह रहे हैं और उसका जो line weight है वो भी बढ़ाना चाह रहे हैं। वो किस तरह से करते हैं, कलरफुल एक ऑब्जेक्ट शो करवाना है मैंने, D W G P D F, तो यहाँ से कलरफुल के लिए ए कैट डॉट CTB सेट कर ली। देन इसके साथ ये जो बटन है इस पर क्लिक करना है। देन इसमें अब ये जो सारे कलर हैं, जैसे रेड कलर है ये देख रहे हैं, इसका यूज़ ऑब्जेक्ट कलर लिखा हुआ है, मैं सारे कलर्स को पकड़ के ब्लैक कर देता हूँ, ठीक है। तो जब सारे सिलेक्ट हो जाएंगे, यहाँ से पकड़ना है, इसको ब्लैक करना है। अब सारे कलर्स मेरे ब्लैक शो होंगे। अब एक कलर मैंने Prominent करना है और उसका line weight भी मैं बढ़ा देता हूँ। अभी इन सब का line weight जो है वो मैं ज़ीरो कर देता हूँ। line weight भी इन सबको पकड़ के कलर भी ब्लैक कर दिया और उनका line weight भी कम कर दिया, ज़ीरो कर दिया, ठीक है। अब एक ऑब्जेक्ट का, जैसे मेरा फर्नीचर की ले ले लेता हूँ, मेरा फर्नीचर का जो कलर है 42 नंबर कलर मैंने इस्तेमाल किया। आप भी जो कलर, जो चीज़ों का कलर आप रखते हैं उनका नंबर आपने याद रखना है। 42 नंबर का मेरा कलर है फर्नीचर के लिए, इसका मैं line weight बढ़ा देता हूँ, 0.40 कर देता हूँ और इसको कर देता हूँ यूज़ ऑब्जेक्ट कलर। अब मेरी ड्राइंग में जो वो होगा फर्नीचर होगा वो Prominent होगा, बाकी सब चीज़ें black and white शो होंगी और उनका line weight भी कम होगा। अभी प्रीव्यू करके दिखाता हूँ मैं आपको। तो ये देख रहे हैं, बाकी सब line weight भी कम है और जो फर्नीचर है वो कलर में भी शो हो रहा है और उसका line weight भी बढ़ा हुआ है, Prominent हो रहा है। आप कोई जैसे एरिया की लाइन लगानी हो, आपने किसी को दिखानी हो कि हमारा एरिया ये है, उसको कलरफुल भी कर सकते हैं, उसको थिक भी कर सकते हैं, ठीक है। नंबर 2 पे इलेक्ट्रिकल के पॉइंट्स हम बाज़ औक़ात लगाते हैं अपनी ड्राइंग में, उनको आप कलरफुल भी शो करवा सकते हैं। बाकी सारी ड्राइंग को black and white करें ताकि इलेक्ट्रिकल के पॉइंट्स पता चले कहाँ कहाँ पे लगे हैं। इस तरह से आप अपनी ज़रूरत के मुताबिक चीज़ों को कर सकते हैं, किसको कलरफुल शो करवाना है, किसको क्या करवाना है। अब उसके बाद आ जाता है कि हम CTB किस तरह से सेट करते हैं। कंट्रोल बी किया, अब मैंने जैसे ये मैंने एक कलर फर्नीचर वाला Prominent कर दिया। अब इसको मैं सेव एज करवाना चाह रहा हूँ। अभी जो मैंने ये सेट की थी एक ऐड में वो डिफ़ॉल्ट सेट है, मतलब कि जैसे रेड पे आप देख सकते हैं ब्लैक कलर है और ये ज़ीरो ज़ीरो है, ठीक है। अब इसको मैं सेव एज करवाना चाह रहा हूँ, सेव एज करवा लें। यहाँ पे सेव एज का बटन है, इसको फर्नीचर के नाम से, किसी भी नाम से आप सेव एज करवा सकते हैं अपनी उसके मुताबिक, रिक्वायरमेंट के मुताबिक, ठीक है। फर्नीचर मैंने सेव करवा लिया, इसको सेव कर देना।
सेव एंड क्लोज। अब यहाँ पे एक ऐड की जगह आप इधर फर्नीचर की आ रही होगी, यहाँ पे फर्नीचर की CTB आ रही है, ठीक है, येस कर दें। अब फर्नीचर पे मैं रख के करता हूँ तो मेरा जो मेरी पहले आई थी जिस तरह से CTB एक ऐड में यूज़ किया था, अब फर्नीचर में भी वो हो रही है, ठीक है। इस तरह से आप इसको सेव एज करवा सकते हैं, आप वर्किंग के अलहदा बना सकते हैं, मोनोक्रोम में ब्लैक एंड वाइट में किसी अपना line weight सेट कर सकते हैं, उसको वर्किंग का नाम दे दें। फिर एक ड्राइंग आपने बनानी है जिसमें आपने वार्डरोब का कलर Prominent करना है, या स्ट्रक्चर की ड्राइंग आपने स्टील का कलर सिर्फ डार्क शो करवाना, बाकी सारी ड्राइंग को आपने ब्लैक लाइट वेट में शो करवाना। तो स्ट्रक्चर के CTB अलहदा, वर्किंग के अलहदा, इलेक्ट्रिकल के अलहदा, इस तरह से अलहदा अलहदा आप सेव करवा सकते हैं। अब सेव कहाँ पे हुई है ये, इनको आप अपने एक फोल्डर में भी कॉपी करके रख सकते हैं ताकि बार बार आपको बना, बनानी ना पड़े अगर डिलीट हो जाए तो। फाइल में जाएँ, प्लॉट स्टाइल मैनेजर में, प्लॉट स्टाइल मैनेजर मैंने खोला तो यहाँ पे मेरी फर्नीचर के नाम से पड़ी होगी। इसको आप किसी अपने फोल्डर में कॉपी कर कर रख सकते हैं। जब आपको यहाँ से डिलीट हो गई या किसी और कंप्यूटर में आपने AutoCAD इंस्टॉल किया तो उस फोल्डर से यहाँ से कॉपी करें। मैं आपको करके दिखा देता हूँ। कॉपी किया, इसको मैं डेस्कटॉप पे पेस्ट कर रहा हूँ, ठीक है। अब मान लिया AutoCAD में गए, मैंने AutoCAD दोबारा से इंस्टॉल किया, मेरी ये फर्नीचर वाली डिलीट हो जाती है। फर्नीचर को मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। अब मुझे दोबारा CTB में जाके कंट्रोल पी में गए तो यहाँ फर्नीचर पे मैं क्लिक कर रहा हूँ, अभी मेरे पास शो हो रहा है, वाई वहाँ से तो मैंने डिलीट कर दिया। देखें अब उसने ख़राब कर दिया इसको, जो मेरी फर्नीचर वाली थी उस तरह से नहीं शो हो रहा है। ये शो होने की वजह ये देख रहे हैं अब इसके साथ मिसिंग का आ गया। अगर हमारी डिलीट हो जाती है अपने इधर से तो हम उसको दोबारा से, उसको मैंने कॉपी किया था एक फोल्डर में रख लिया, इसको दोबारा से कॉपी करें, AutoCAD में जाएं तो यहाँ पे प्लॉट स्टाइल मैनेजर होगा, इसमें पेस्ट कर दें। ये प्लॉट स्टाइल मैनेजर में पेस्ट कर दिया दोबारा से, ठीक है। फर्नीचर यहाँ आ गया। अब कंट्रोल पी दोबारा से किया तो यहाँ पे फर्नीचर पे दोबारा से क्लिक किया आपने, दोबारा से देखते हैं इसको प्रीव्यू करके, आप ये देख सकते हैं आप कि ये मेरी वापस आ गई। आप इसी तरह से सारी CTBs बना के फोल्डर में कॉपी कर लें, AutoCAD से डिलीट हो जाए या AutoCAD आपने री इंस्टॉल किया उसी को दोबारा लेके आए, दोबारा दोबारा आपको बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो से कोई फ़ायदा हुआ है तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। रिव्यू लाजमी कीजिएगा। Thank you so much.